हर किस्म की फ्री लेक्चर्स के लिए YouTube channel SAHIL Organization subscribe करें।
आज का हमारा टॉपिक है डिटर्मिनिस्टिक एंड प्रोबेबिलिस्टिक रिलेशंस और मॉडल्स। कि हमारे पास जो दो किस्म के मॉडल्स यहाँ पर हम आज बात करेंगे, हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखा कि अगर हमें रिलेशनशिप देखना हो तो हम लोग क्या करते हैं, हम रिग्रेशन का मेथड यूज़ करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि क्या वाकई ही हमारे पास जो वेरिएबल्स हैं जिनमें एक को हम डिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं और एक को इंडिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं। जैसे हम यहाँ पर जो है वो बात कर रहे थे हाइट की, कि हाइट हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है और हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल ले रहे थे एज को। तो क्या इनमें वाकई ही हमारे पास जो एज है वो हाइट पर असरअंदाज होती है या नहीं होती? तो हम रिग्रेशन को यूज़ करते हैं और इस रिलेशनशिप को, इसको हमें देखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मॉडल्स को यूज़ करते हैं। अब हमारे पास दो किस्म के मॉडल्स आते हैं, लेकिन हमारे पास जो रिलेशनशिप है सबसे पहले हम देख लेते हैं वो भी दो किस्म का है, या तो लीनियर होगा या नॉन लीनियर होगा। यानी अगर हमारे पास जो रिलेशनशिप है इन दोनों में वो हम एक स्ट्रेट लाइन के ज़रिए हम लोग देख सकें कि मतलब अगर एक एज जो है, अगर हम एक ही एज डालते हैं तो उसके मुताबिक एक ही हाइट होनी चाहिए सबकी, ठीक है। जैसे सेवनटीन अगर किसी की एज है तो उसकी हाइट हम कहते हैं कि वो फोर फाइव है, फोर फुट फाइव इंच है, तो फिर सबकी इतनी ही होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो वो लीनियर होगा, और अगर ऐसा नहीं है तो वो यानी अगर एक लाइन ही है बल्कि सबकी डिफरेंट है, एज जिनकी सेवनटीन है उनकी हाइट भी डिफरेंट है, तो वो ज़ाहिर बात एक स्ट्रेट लाइन नहीं होगी, तो हमारे पास क्या होगा, नॉन लीनियर होगा। हम बात करेंगे लीनियर की, क्योंकि हमारा मेन फोकस जो है वो क्या है, वो लीनियर है यहाँ पर। तो लीनियर के केस में हम इसको किस तरीके से कहते हैं कि y is equal to a plus b x, हम इस फॉर्म से इस रिलेशनशिप को लिखते हैं। जबकि a क्या है, a हमारे पास इंटरसेप्ट कहलाता है, ये मिनिमम वैल्यू होगी अगर हमारे पास जो x की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। B क्या है, b हमारे पास ढलवान होगी, यानी स्टीपनेस जो है लाइन की, उसको हम लोग कहते हैं कि ये उस वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। और अगर हम x की वैल्यूज़ को चेंज करते जाएं तो b जो है ये फिक्स ही रहेगा, जिसे हम कंप्यूट कर लेते हैं, जिसे हमने प्रीवियस वीडियोस में पढ़ा है कि इसकी वैल्यू हम लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो हमारे पास जो है वो मिनिमम वैल्यू जो चेंज आएगा x में वो वो रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ये मॉडल जो है हमारे पास जो y is equal to a plus b x, ये दो तरह से हो सकता है। एक है एग्जैक्ट, जिसका हमने ऊपर बात की y is equal to a plus b x, और एक होता है नॉन एग्जैक्ट। पहले हम देखते हैं एग्जैक्ट को, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं सेल्सियस और फ़ारेनहाइट की। इनके दरमियान में हमारे पास एक एग्जैक्ट रिलेशनशिप है। हम सब ने ये फार्मूला पढ़ा है F is equal to thirty two point nine by five C.
तो सेल्सियस की जो वैल्यू हमारे पास रहती है उसके अंदर इतना ही हमारे पास, यानी इसमें ए और बी जो है, ये अगर हम इस तरीके से देखें मॉडल को, और ये हमारे पास वाई है, ये सी है, जबकि ये और बी है, तो ये भी हमारे पास एक एग्जैक्ट रिलेशनशिप बन रहा है फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में, जो कि लीनियर फॉर्म का है। अब सी जो है हम उसमें एक वैल्यू डालेंगे, जो भी वैल्यू डालेंगे हमेशा फ़ारेनहाइट में उतना ही चेंज रहेगा। ये एक एग्जैक्ट रिलेशनशिप है, इसमें कोई भी रैंडमनेस हमारे पास नहीं है। नॉन एग्जैक्ट में हमारे पास क्या होता है, नॉन एग्जैक्ट में हमारे पास रैंडमनेस यानी एरर का एलिमेंट जो होता है, जिसे हम लोग एप्सिलॉन से लिखते हैं, यहाँ पर अगर हम लोग सैंपल की बात करें तो फिर हम लोग ई से, स्मॉल ई से रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारे पास होगा। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे अगर हमारे पास हाइट है और वेट है, हम हाइट देखते हुए अगर किसी बंदे का वेट बताना चाहें तो ज़ाहिर बात हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते। कभी कभार हमारे पास ऐसे केसेस भी होते हैं हाइट जो होती है वो छोटी होती है, वेट बहुत ज़्यादा होता है, तो यानी वो एक फिक्स चीज़ नहीं है, उसमें रैंडमनेस है, उसमें चेंज होता है। तो वो रैंडमनेस जो है, जो हमारे पास एरर आता है, जिसे हम लोग कहते हैं रैंडमनेस है, जिसे हम लोग शो करते हैं ई से, तो ये हमारे पास क्या है, नॉन एग्जैक्ट होगा। यानी कि लीनियर रिलेशनशिप में भी हमारे पास दो केसेस हैं, एग्जैक्ट और नॉन एग्जैक्ट। इस मॉडल को हम लोग क्या कहते हैं, जो एग्जैक्ट होता है डिटर्मिनिस्टिक कहते हैं, डिटर्मिनिस्टिक मॉडल या रिलेशन कहेंगे। अगर हमारे पास नॉन एग्जैक्ट हो तो हम उसे क्या कहते हैं कि ये हमारे पास क्या है, प्रोबेबिलिस्टिक रिलेशन या प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल है। तो आज का हमारा टॉपिक था डिटर्मिनिस्टिक एंड प्रोबेबिलिस्टिक रिलेशंस और मॉडल्स।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.